स्वागत है बही स्वागत है हम सब के लिए गर्व और गौर्व का शण है मान्य प्रधान वंत्री जी सविधान को अनमन करें भारात माता के भारात माता के वन दे वन दे वन दे स्वागत है बही स्वागत है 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 हमारा लिए बड़ा गर्व और हर्ष का शण है कि मानने प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी हमारे बीच में आ चुके हैं मैं मानने राष्टिय अद्यक जी से कहोगा कि वो गंचा और पुष्ख बुच्च के द्वारा मानने प्रषान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का स्वागत करें स्वागत है वही स्वागत है फिर ती स्री बार पिर ती ती स्री वार आज इस एंडिय की बैठक में मैं माने राश्टी अध्यक जी से आगरे करूँगा कि वे स्वागत भाशन के साथ आज की इस बैठक को प्रारम करे राश्टी अध्यक्ष माने जगत प्रकाश नडा जी हम जोड़दर करतल हम सब के अश्रश्री प्रधान मंत्री आदर्मिय श्री नरेंद्र मोदी जी हमारे हमारे सभी एंडिये के घटक दल के सभी वरिश नेतागन यहां उपसित हमारे सभी मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री और सभी एंडिये के नवनिर्वाचित हमारे सांसतगन और हमारे सभी संसद्य दल के सांसतगन ये एक एतिहासिक पल और ये एक एतिहासिक घड़ी जिसका हम सब को इंतजार था वह घड़ी आ गई है और हम सब लोगों ने तीसरी वाद लगा तार हमारे एंडिये के गड़बंदन के नेता के रूप में अपने आदर्न ये तुल्हान मंत्री और नेता का चैन हम सब करने वाले हैं इस एतिहासिक घड़ी पे और इस एतिहासिक सेंट्रल हॉल समविधान सदन में आज हम सब लोग इसके चश्मदीद गवा बन रहे हैं यह हम सब का सौभाग्य है मैं आप सब लोगों की तरफ से और हमारे एलेक्ट्रोनिक मीडिया के माध्यम से करोडों लोग जो इस समय संसद ये दल की गतिविधी को देख रहे हैं मैं उन सब की और से आदर्णिय प्रधान मंत्री जी का हारदिक अभिनंदन करता हूं और स्वागत करता हूं मैं अपने सभी एंडिय के घटक दल के नेताओं का मंचासीन और सामने बैठे सभी नेताओं का अपने हिर्दे की गहराई से उनका भी हारदिक अभिनंदन करता हूं स्वागत करता हूं हम सब लोग आदर्णिय प्रधान मंत्री जी को अपने दिल की गहराईयों से हारदिक बधाई देते हैं जिनके अथक प्रयास अथक मेहनत हर पल हर घड़ी हर दिन हर वर्ष हर पलपल देश की सेवा के लिए उन्होंने समर्पित किया और यही कारण है कि आज भारत पुना इतिहास रच रहा है कि तीसरी वार लगातार बहुमत के साथ एंडिय की सरकार आ रही है मैं इस घड़ी में इस बात का भी उल्लेक करना चाहता हूं कि जहां हमने लोकसभा में एंडिय ने भाहुमत हासिल की और तीसरी वार लगातार वही हमने उडिसा में भी अपनी विचारधारा की सरकार बनाई और वहाँ भी हमें सफलता मिली मुझे खुशी है आप सबसे ये बताते हुए कि आंद्र प्रदेश में भी एंडिय की सरकार एक तरफा बनती और अरुनाचल प्रदेश में लगातार तीसरी वार भी हमने अपनी सरकार बनाई और शिक्किम में भी एंडिय की सरकार बनी है उसके लिए भी मैं बहुत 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 बढ़ाई जिराजा ये एंडिय का विकास यात्रा आदर्णिय प्रदान मंत्री मोदी जी के अथक प्रयास से उनकी नीतियां रिफॉर्म परफॉर्म ट्रांस्फॉर्म देश को आगे ले जाने के लिए जो उन्होंने नित्रतु किया और फ्र कि आज हम इस एतियासिक पल के साक्षी हो रहे हैं हमें याद है दस साल पहले उदासीन भारत था दस साल पहले भारत के बारे में ये कहा जाता था कि यहां कुछ बदलने वाला नहीं है और आज दस साल बाद मोधी जी के नेत्वत में वही भारत आकांग्शी भारत बन गया और विक्सित भारत के संकल्प को लेकर के चल पड़ा है इसको भी हमको समझना जाएगी देश की सरहद मजबूत हुए देश की सुरक्षा मजबूत हुई अंतर राष्टिय द्रिश्टी से भारत ने अपने आपको स्थापित किया आदरनी प्रधान मंत्री मोधी जी के नित्वत में वहीं देश का इंफ्रास्ट्रक्शर आगे बढ़ा और वहीं गाउं मजबू ही महिलाओं का सशक्तिकरन हुआ युवाओं के आकांग्शा को पंक लगे हमारे किसानों को मुक्षधारा में लाया गया और हमारे दलितों को सम्मान के साथ आगे बढ़ने का रास्ता रख और ये सबसंभव हुआ जिस मंत्र को लेकर आदरनीय प्रधान मंत्री जी चले सबका साथ, सबका विश्वास, सबका प्रयास, और उनके परिश्रम के कारण यह हम आज देख रहे हैं और हम अपने नित्रतु का फिर से चैन करने वाले हैं, मैं रामधारी सिंग दिनकर जी की कविता पंतियां पढ़ना चाहूंगा प्रधानमंत्री जी के पुना स्वागत में वसुधा का नेता कौन हुआ भूकंड विज्वेता कौन हुआ अतुलित यश्क्रेता कौन हुआ नवधर्म प्रणनेता कौन हुआ जिसने न कभी आराम किया विगनों में भी रहकर नाम किया ऐसे हमारे यशा स्री प्रधान मंत्री जी के नेचत्तु में हम आगे बढ़े हैं मैं अपने वरिश नेता भारत सरकार में रक्षा मंत्री रहे आदर्निय श्री राजनाथ सिंग्जी से अन्रोध करूँगा कि वह इस सदन में एक प्रस्ताव रखे आदर्निय राजनाथ सिंग्जी साथियों सबसे पहले तुम्हें लोक सभा के जितने भी डूली एक्टेड मेंबर्स हैं सबको अपनी तरफ से हारदिक बढ़ाई देता हूं और अन्रोध सभी को अपनी तरफ से इस उसर पर हारदिक शुक्ताम नहीं देता हूं साथियों आप सबको जानकारी है कि आज हम भारती जन्ता पार्टी के संसदी दल के नेता वा यंडिये संसदी दल के नेता वह लोकसवा में नेता के चैन के लिए यहां पर हम सब एकत्रित हैं मैं समझता हूं कि मोदी का ना हूं इन सारे इपड़ों के लिए सब्चे योग, उफयोग और सर्वत लाएं और साथ योग यह बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि मंत्र मंडल में उनके सहयोगी के रूप में उनकी कारिशमता, उनकी कारिकुशलता, दूरदर्चिता, प्रामणिक्ता को मैंने प्रत्यक्ष देखा है, और क्यों मैंने ही नहीं देखा है, बलकि समस्त देश्वासियों नेशी देखा है हम सब के लिए प्राशनता का विश्य है, यंडिये की सरकार ने दस वर्सों में उनके नेत्रत में देश की जो सेवा की है, उसकी भारत पही नहीं बलकि दुनिया के दूसरे देशों में भी उसकी प्रसंद साब हो रही है हम सब को जस्तो भाग ये प्राप्त हुआ है, कि तीसरी बार हम लोगों की यंडिये की सरकार बनने जा रही है साथियों 1962 के बाद पहली बार कोई राजनेता लगातार तीसरी बार भारत का प्रधानमंत्री बनने जा यहां तक मेरी जानकारी है मित्रों लोगतांत्रित देशों में पुरे विश्यों में तीसरी बार यह आउसर एदिकी सी को प्राप्त हो रहा है तो हमारी यंडिये को यह आउसर प्राप्त हो रहा है और साथियों हम लोग सोभाग्य साली हैं कि मोधी जी जैसा है एक चन्न कल्यान कारी है और संबेदन सील प्रधानमंत्री हम लोगों को मिलने जा रहा है इनकी देत्रतु शमता इनकी कारेकुसलता इनका व्रीजन इसके कारण मैं मानता हूं कि हमारे यंडिये परिवार में भी व्रिद्धी हुई है हम सबकी पहचान गठवंदन धर्म का निर्वाह करने वाले एक ऐसे परिवार के रूप में हुई है और यह सिलसिला जब आधनी अटली हारी वाज पेईजी भारत के प्रधानमंत्री ते उसी समय से प्रारंबभ हुआ है और मैं यस्पश्ट कर देना चाहता हूं इलाइंस गठवंधन यह हमारे लिए कंपल्सन नहीं है बलकि हमारा यह कमिटमेंट हमें भारत को एक सक्षम, सम्रिद, विक्षित, स्वाजिमानी और ससक्त राफ्ष के रूप में आगे ले जाना है और मैं कह सकता हूं कि पिछले दस वर्सों में मोडी जिके नित्रत में भारत की दशा, दिशा, मनो दशा में एक क्रांतिकारी परिवर्तन आया है और साथियों पिछले दस वर्सों में आज देश इस दौर में पहुंच गया है जहां देश ही नहीं, सारी दुनिया को ये भरोसा हो गया है कि भारत देश विक्षित होने के साथ साथ समुचे विश्व को नेत्रित्व और नई दिशा देने का सामर्थ से रखता है और साथियों, आज देश अपने आपको दसकों के लिए नहीं, बलकि सरीयों के लिए मजबूत बनाने की दिशा में अग्रसर हो चुका है और मैं मानता हूँ कि इस काम को और अधिक गटी देने के लिए मोडी जी से बहतर और कोई दूसरा नाम नहीं हो दखता है इसलिए इसलिए भारतिये जनता पार्टी के संसदीय दल के देता युम यंडिये के संसदीय दल के नेता वो लोग शभा के नेता के रूप में मानि नरंद्र बोडी जी के नाम का प्रस्ताव करता इस कारेवाई को आगे बढ़ाते वे मैं हमारी पार्टी के वरिशनेता देश के गह मंत्री मानि अमिच्छा जी से निवेदन करेंगा कि प्रस्ताव का अनुवदन करें साथियों सभी को ग्रदय पुरुवक पुना लोग सभा में जीत कराने के लिए बहुत मन से बढ़ाई अभी अभी देश के रक्सामंत्री जी ने लोग सभा सदन के निता भारते जनता पार्टी संसद्य दल के निता और NDA संसद्य दल के निता के रूप में स्रीमान नरेंद्र मोदी जी के नाम का प्रस्ताव रखा है इसका मैं मन से समर्थन करता हूँ साथियों प्रस्ताव सिर्फ हम सब बैठे हुए चंद लोगों के मन की इच्छा नहीं यहां बैठे हुए NDA के घटक दलों के एक सर्वसम्मत इच्छा भी नहीं यह प्रस्ताव 140 करोड की देश की जनता के मन का प्रतिगोश कस्मीर से कन्यक कुमारी और कामाख्या से द्वारका तक इतने विश्तरूत भूभाग के अंदर देश के हर कौने से हर तैसिल से हर कॉंसिटेंसी से एक आवाज सामन्य रूप से उभर कर आई है कि देश का नेतरूत अगले पांच साल के लिए स्री नरेंद्र मोधी करें इस सब्सक्राइब और दस साल जो प्रधान मंध्रीजी के रूप में होदी जी ने काम किया इस में हर क्षेत्र में युगांत कारी परिवर्तन करने का काम उनके नेतरूतों में भाजपा अंडीए सरकार ने किया है और देश की जनता का जनादेश उसको एकनोलेज करता है इस पर मजबूत ठप्पा लगा और आज कि पवीत्र जगा जहां हमारे संविधान का निर्मान हुआ वो संविधान सदन के अंदर हम जो लोग फैसला करने जा हैं वो आजाद भारत के इतियास का एक इतियासिक फैसला है कि साट साल के बाद तीसरी बार कोई व्यक्ति लगातार प्रदान मंत्री बनने जा रहा है वो हमारे नेता नरेंद्र मोदी है इसलिए मैं भारतिय जनता पार्टी के करोरों कारेकरताओं की और से देश की जनता की और से और एंडिये के सयोगी दलों की और से ये तीनों प्रस्ताव जो श्रिमान डाधनाच सिंग जी ने रखे हैं इनका मन पूर्वक समर्थन करता हूं और मैं आशा करता हूं कि आप मैं भारतिय जनता पार्टी के वरिश्ट नेता के इंडिये मंत्री मैंने नितिन गड़करीजी से काऊंगा वो प्रस्ताव का अनुमोदन करें मैं सभी नवनिर्वाचित लोकसबा सदस्यों का रुदै से बहुत-बहुत अभिननन करता हूं को शुबकामनाए देता हूं रक्षा मंत्री अध्रणिय राजना सिंग जी ने भारतिय जनता पार्टी संसे दल के नेता इंडिये के नेता और लोकसबा के नेता के रूप में अध्रणिय नरेंद्र मोदी जी इनका नाम प्रस्तावित किया है मैं उसका अनुमोदन करता हूं और विशेश रूप से पिछले दस साल में उनके नेतूत्व में कारे करने का सोभाग्य हमको मिला हमारा देश सुखी हो सम्रुद्ध हो संपन्न हो विश्व की महाशक्ती बने और समाज के सरवागिन श्यत्र में उन्नतियों और विकास हो के लिए क्वद्ध होकर समर्पित भाव से उन्होंने काम किया है और मुझे इस बात का विश्वास है कि केवल देश में नहीं तो पूरे विश्व में अपने कारे से उन्होंने पूरे विश्व को भी प्रभावित किया है अभी दस साल में जो काम हुआ ओ तो एक प्रकार से शुरुवात थी पर इसके बाद आने वाले पास साल में हम विश्व की एक महान ताकत बनेंगे ऐसा हम सब को दूर विश्वास है मैं अपनी तरफ से अधरिनिया मोदी जी को शुवकामनाय और शुवेच्चाय देता हूँ और अधरिनिया राजनाजी ने जो प्रस्ताव रखा है उसका अनुमदन करता हूँ और फिर से एक बार आप सब को धन्यवाद देता हूँ मस्कार मैं NDA के हमारे साथ ही और GDS के नेता शुरी SD कुमार स्वामी जी से आगरे करूँगा कि वो इस प्रस्ताव का अनुमदन करें